तो आज के इस editorial में हम बात करने वाले हैं कि देश की अर्थव्यवस्था का क्या हाल है और आरबीआई अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए क्या कुछ कर रही है। अलर्ट अमिड अनसर्टेनिटी। अलर्ट का मतलब होता है जागरूक रहना, सावधान रहना, सतर्क रहना। अमिड यानी के बीच, अनसर्टेनिटी का मतलब होता है अनिश्चितता। तो अलर्ट अमिड अनसर्टेनिटी, तो इसका मतलब हुआ कि भाई अनिश्चितता के बीच में सावधान होना। The RBI holds interest rates citing concerns about inflation outlook. RBI hold, hold का मतलब है रोक के रखना, कि भाई आरबीआई ने रोक के रखा है किस चीज़ को, इंटरेस्ट रेट्स को। आरबीआई ने ब्याज दरों में किसी भी तरह का कोई भी परिवर्तन नहीं किया है। क्यों नहीं किया है? हवाला देते हुए। साइटिंग का मतलब होता है हवाला देते हुए, कंसर्न्स का मतलब है चिंताएं, अबाउट इन्फ्लेशन आउटलुक। इन्फ्लेशन का मतलब होता है मुद्रास्फीति, या फिर आप कह सकते हो इन्फ्लेशन का मतलब है महंगाई, आउटलुक का मतलब है नज़ारा। महंगाई के नज़ारे को देखते हुए, है ना, यानी कि महंगाई को देखते हुए आरबीआई ने महंगाई का हवाला दिया है, साइटिंग कंसर्न्स, है ना, कि भाई आरबीआई ने कहा है कि हम जो है चिंतित हैं। किस बात को लेकर चिंतित हैं? कि ये जो महंगाई का नज़ारा हम देख रहे हैं ना, बढ़ती हुई महंगाई को देख के आरबीआई जो है बहुत चिंतित है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए आरबीआई ने डिसाइड किया है कि ब्याज दरों में किसी तरह का कोई परिवर्तन न किया जाए। आगे देखते हैं। The RBI has prudently, prudently का मतलब होता है बुद्धिमानपूर्ण तरीके से ना, विवेकपूर्ण ढंग से। The RBI has prudently decided, तो editorial कहना चाहता है कि आरबीआई ने जो डिसाइड किया है ना, जो निर्णय लिया है आरबीआई ने, वो बिल्कुल ठीक लिया है, बुद्धिमानी तरीके से लिया है, बुद्धिमानपूर्ण तरीके से लिया है। क्या डिसीजन लिया है आरबीआई ने? To keep its powder dry for now. देखो ये जो ईडियम है ना, keep powder dry, keep powder dry का मतलब होता है अलर्ट बने रहना। कीप पाउडर ड्राई का मतलब होता है इंतजार करना, है ना, इंतजार करना और अलर्ट बने रहना, बिल्कुल एक तरी, एक तरी, एक तरीके से। तो ये मतलब होता है कीप पाउडर ड्राई का, इंतजार करना और अलर्ट बने रहना। Keep its powder dry for now, फिलहाल के लिए आरबीआई ने तय किया है कि वह जो है उचित डिसीजन लेने के लिए वेट करेगी और अलर्ट बनी रहेगी। साइटिंग, आरबीआई ने क्या दिया है? हवाला दिया है ना, साइटिंग का मतलब है हवाला देते हुए। साइटिंग द एक्सट्रीम अनसर्टेनिटी, तो आरबीआई ने फिलहाल ब्याज दरों को लेकर किसी तरह की घटोतरी या बढ़ोतरी नहीं की है। और वो क्यों नहीं की है? आरबीआई ने कहा है, आरबीआई ने हवाला दिया है एक्सट्रीम अनसर्टेनिटी। एक्सट्रीम का मतलब होता है अति, किसी भी चीज़ की जब अति होती है ना उसको बोलते हैं एक्सट्रीम अनसर्टेनिटी। कि भाई आरबीआई ने कहा है एक्सट्रीम अनसर्टेनिटी कि वर्तमान दौर की अगर हम बात करें तो बहुत ही ज़्यादा अनिश्चितता की हालत है। दैट करेक्टराइजेस, करेक्टराइजेस का मतलब क्या होता है? करेक्टराइजेस का मतलब होता है किसी चीज़, किसी चीज़ के बारे में बताना। करेक्टराइज का मतलब है किसी चीज़ की विशेषता बताना। That characterises the current outlook, For inflation and economic activity, यानी कि करंट आउटलुक, वर्तमान नज़ारे की अगर हम बात करें, किसका वर्तमान नज़ारा, करंट आउटलुक का मतलब है वर्तमान नज़ारा, किसका वर्तमान नज़ारा, इन्फ्लेशन, महँगाई एंड इकोनॉमिक एक्टिविटी, कि आर्थिक गतिविधि और महँगाई की अगर हम बात करें, आर्थिक गतिविधि और महँगाई के नज़ारे की अगर हम बात करें तो इनकी विशेषता क्या है? महँगाई की विशेषता और आर्थिक गतिविधि की वर्तमान दौर में विशेषता यह है कि ये क्षेत्र जो है बहुत ही ज़्यादा अनिश्चित पूर्ण बने हुए हैं। तो इन महँगाई को और आर्थिक गतिविधि की अनिश्चितता को देखते हुए आरबीआई ने डिसाइड किया है कि पाउडर को ड्राई रखा जाए। पाउडर को ड्राई रखा जाए का मतलब है कि भाई वेट किया जाए, इंतजार किया जाए और अलर्ट रहा जाए, सावधान रहा जाए, और फिर जैसी परिस्थितियां चेंज होती हैं उसी अनुसार डिसीजन लिया जाए। आगे देखते हैं। ऑब्जर्विंग दैट, ये ऑब्जर्व करते हुए, ये निरीक्षण करते हुए, observing that the unprecedented shock, unprecedented का मतलब होता है अभूतपूर्व, अभूतपूर्व का मतलब कोई ऐसी बात जो पहले कभी ना हुई हो, उसको हम बोलते हैं अनप्रेसिडेंटेड शॉक। तो वर्तमान में क्या हुआ है कि ये जो कोरोना वायरस है ना, फ्रॉम द पेंडेमिक, पेंडेमिक का मतलब होता है वैश्विक महामारी, कि इस कोरोना वायरस ने अभूतपूर्व झटका दिया है हमारी अर्थव्यवस्था को। ऑब्जर्विंग दैट, तो आरबीआई ने ये ऑब्जर्व किया, क्या ऑब्जर्व किया आरबीआई ने, क्या देखा कि observing that the unprecedented shock from the pandemic has left the economy stressed. Corona virus ने जो अभूतपूर्व झटना, जो अभूतपूर्व झटका अर्थव्यवस्था को दिया है, उसके चलते अर्थव्यवस्था छूट गई है, has left the economy stressed. इसके चलते जो अर्थव्यवस्था है वह स्ट्रेस्ड हालत में आ गई है। स्ट्रेस का मतलब क्या होता है? तनावपूर्ण स्थिति में आ जाना, कि अर्थव्यवस्था पर तनाव बढ़ गया है, अर्थव्यवस्था पर जो है, अर्थव्यवस्था जो है ना संकट की स्थिति में आ गई है। किसके कारण? इस अभूतपूर्व झटके के कारण, जो अभूतपूर्व झटका कोरोना वायरस ने, इस वैश्विक महामारी ने दिया है। तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए द आरबीआई सेड, आरबीआई ने कहा दैट वाइल, जबकि the monetary policy committee, monetary का मतलब होता है मुद्रा से संबंधित, है ना, आर्थिक संबंधी, monetary policy committee recognised, the RBI said that while the monetary policy committee recognised the primacy, primacy का मतलब है प्रमुखता, प्रधानता, primacy of supporting a recovery. तो आरबीआई ने ये कहा, क्या कहा आरबीआई ने? वाइल, जबकि, मतलब अब ये जो वाइल से जब जुड़ी होती है ना कोई बात, तो वाइल के साथ क्या है, हम दो बातों को जोड़ते हैं ना। तो एक और तो क्या बात है, एक और कि जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है, यानी कि वह कमेटी जो कि मुद्रा संबंधी नीतियों को निर्धारित करती है, तो उस मुद्रा संबंधित जो नीतियों को निर्धारित करने वाली जो कमेटी है ना, उसने पहचाना, किस चीज़ को पहचाना? The primacy of supporting a recovery. Monetary policy committee ने इस बात को पहचाना कि प्रमुखता या प्रधानता किस बात की है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वो ज़रूरी है कि सपोर्टिंग ए रिकवरी, कि अर्थव्यवस्था रिकवर हो सके जल्द से जल्द, है ना, उसको सपोर्ट करने के लिए कुछ कदम उठाए जाएं, ये बात सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ इट वाज नेसेसरीली माइंडफुल, इसके साथ ही साथ ये जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी थी वह विवेकपूर्ण थी। माइंडफुल होने का मतलब होता है होशपूर्ण होना, ध्यानपूर्ण होना ना, किसी बात के बारे में जो है सजग होना। इट वाज नेसेसरीली, नेसेसरीली का मतलब है आवश्यक रूप से, यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी आवश्यक रूप से इस बात के प्रति होशपूर्ण थी। किस बात के प्रति होशपूर्ण थी? Of its inflation targeting mandate, of its inflation targeting mandate. Inflation का मतलब हो गया महंगाई, टारगेट का मतलब होता है किसी चीज़ को निशाना बनाना, और मैंडेट का मतलब हो गया आदेश। यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने जो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए जो आदेश दे रखे हैं, है ना, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने महंगाई को टारगेट करने के लिए जो भी मैंडेट है ना, जो भी ऑर्डर जारी कर रखे हैं, उन ऑर्डर के प्रति होशपूर्ण होते हुए, उन ऑर्डर के प्रति होशपूर्ण होते हुए और अर्थव्यवस्था जो है इसको रिकवरी में लाना जरूरी है, इस चीज़ को पहचानते हुए जो है क्या किया आरबीआई ने, जो है आरबीआई ने कहा कि भाई मॉनेटरी पॉलिसी जो है इन चीज़ों के प्रति जागरूक थी। किन चीज़ों के प्रति जागरूक थी कि भाई दो बातें हैं बहुत प्रमुख, उन दो बातों में प्रमुख बात है कि एक तो हमारी अर्थव्यवस्था को सपोर्ट किया जाना जरूरी है, और दूसरी बात यह भी जो है आवश्यक है कि क्या किया जाए कि जो, जो टारगेट सेट किया है ना मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने कि इन्फ्लेशन को किस तरह से कंट्रोल करना है, तो उस टारगेट को कंट्रोल में लाने के लिए जो आदेश, जो आदेश मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने दिए हैं उन आदेशों को ठीक तरह से पालन किया जाए। The picture on prices is clouded. देखो जब भी कोई चीज़ क्लाउडेड, क्लाउडेड का मतलब क्या होता है? क्लाउडेड का मतलब होता है एक तरीके से बादल छा जाना, है ना, एक तरीके से किसी चीज़ का आवरण में आ जाना, आवरण में लिपट जाना किसी चीज़ का। द पिक्चर ऑन प्राइसेस कि कीमतों को लेकर जो पिक्चर है, है ना, यहाँ पे पिक्चर का मतलब है नज़ारा। The picture on prices is clouded by many uncertainties, कि हमारी अर्थव्यवस्था में काफ़ी सारी अनिश्चितताओं के चलते ये जो विभिन्न प्रोडक्ट्स हैं उनकी जो प्राइसेस हैं वो बिल्कुल क्लियर नहीं हो पा रही हमारे सामने कि विभिन्न जो कीमतें हैं, यानी कि उपभोक्ता जो वस्तुएं खरीदता है उनकी जो कीमतें हैं वे बिल-, वे कीमतें बिल्कुल स्पष्ट नहीं हो पा रही हमारे सामने। क्यों नहीं हो पा रही? उन पे आवरण छा गया है, उन पर बादल छा गए हैं। किस बात का आवरण छा गया? मैनी अनसर्टेनिटीज़, काफ़ी सारी अनिश्चितताएं चारों तरफ हमें देखने को मिल रही है। उन अनिश्चितताओं के चलते ये जो प्राइसेस है ना उनका क्या वास्तविक पिक्चर है वह हमारे सामने बिल्कुल क्लियर नहीं है। वाइल, जबकि अब देखो फिर दोबारा से वाइल से सेंटेंस शुरू हुआ, तो वाइल से जब भी सेंटेंस शुरू होता है ना तो उसमें क्या है, दो बातों को हम एक साथ जोड़ने की कोशिश करते हैं।
While the provisional June CPI inflation, CPI का मतलब होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, इन्फ्लेशन का मतलब हो गया महंगाई। तो ये देखो सीपीआई इन्फ्लेशन है ना, वाइल द प्रोविजनल, प्रोविजनल का मतलब होता है अस्थायी, अनंतिम। जैसे कि हम किसी भी चीज़ के बारे में आंकड़े जारी किए हमने तो बोलते हैं हम कि भाई ये प्रोविजनल आंकड़े हैं। प्रोविजनल आंकड़े हैं मतलब अभी ये परमानेंट आंकड़े नहीं हैं, अभी इनमें फेरबदल हो सकता है, उसको बोलते हैं provisional. While the provisional June CPI inflation reading of 6.1% has had edged over, edged over का मतलब होता है अधिक होना, अधिक होना। The upper bound, upper bound का मतलब है ऊपरी सीमा, है ना, maximum limit, upper bound of the mandated. Mandated का मतलब है जो ऑर्डर आपने जारी किए थे, जो दिशा निर्देश आपने जारी किए थे, of the mandated medium term goal. देखो हमने क्या है, गोल सेट किया था, है ना, मीडियम टर्म, एक मध्य अवधि का एक गोल सेट किया था कि भाई ये जो सीपीआई इन्फ्लेशन, देखो सीपीआई क्या है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या है। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में क्या होता है कि हम क्या करते हैं कि उपभोक्ता जो है वो विभिन्न वस्तुएं खरीदता है, एक उपभोक्ता विभिन्न वस्तुएं खरीदता है तो उन वस्तुओं की कीमत में घटोतरी या बढ़ोतरी को दर्शाने के लिए हम एक सूचक का प्रयोग करते हैं, उसको हम बोलते हैं सीपीआई, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, है ना। इसके माध्यम से हम पता लगाते हैं कि वस्तुओं की कीमत में कितनी घटोतरी हो रही है और कितनी बढ़ोतरी हो रही है। तो जून माह की जो सीपीआई इंडेक्स की, जो सीपीआई इन्फ्लेशन जो मापता है, तो सीपीआई की रीडिंग कितनी आई, 6.1%। ये जो 6.1% आई ना, ये ज़्यादा थी, हैड एज्ड ओवर, ये ज़्यादा थी किससे, ऊपरी सीमा जो कि हमने निर्धारित की है, है ना, कि भाई इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए हमने कितनी ऊपरी सीमा निर्धारित की है, हमने गोल निर्धारित किया है 4% का, कि महंगाई जो है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इन्फ्लेशन जो है वह 4% के आसपास रहना चाहिए, प्लस माइनस 2%, कि 4% में प्लस माइनस 2% हो सकता है ना, कि भाई 4 से 5 हो गया या 6 हो गया या फिर 1 रह गया, 2 रह गया ना, कुल मिला के 4% का हमने गोल सेट किया है सीपीआई इन्फ्लेशन के लिए। लेकिन इसकी रीडिंग हमें देखने को मिली 6.1% है ना, तो प्लस माइनस कितना किया हमने सेट, 2%, कि भाई 4 से 5 हो गया या 6 हो गया या फिर 4 से 3 रह गया या 2 रह गया। लेकिन ये कितनी रीडिंग देखने को मिली हमें, 6.1%, तो कुल मिला के बहुत ज़्यादा हो गई है, अपर बाउंड जो है ना, ऊपरी लिमिट जो है उससे बहुत ज़्यादा हो गई। क्यों? क्योंकि 4 में अगर आप 2 जोड़ते हो तो 6 होते हैं, लेकिन ये 6.1 निकल गई। तो यही एडिटोरियल जो है बात करना चाह रहा है कि जून माह की जो सीपीआई, सीपीआई इन्फ्लेशन की रीडिंग थी वो 6.1% थी, जो कि ज़्यादा थी, जो कि हमने डिसाइड की है ना, जिसका कि जो कि हमने डिसाइड किए, हमने डिसाइड कितनी की है, चार, चार प्रतिशत का गोल हमने सेट किया, तो उससे ये ज़्यादा थी।
ए स्पाइक, स्पाइक का मतलब होता है इजाफा, बढ़ोतरी, है ना, कोई चीज़ जब बढ़ती है ना उसको तो उसको लिए हम बोलते हैं spike. A spike in food prices as well as cost push pressures. तो देखो ये हमें ये जो सीपीआई है, इस सीपीआई में बढ़ोतरी हमें देखने को मिली, तो उसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं। A spike in food prices कि खाद्य पदार्थों से संबंधित जो कीमतें हैं उनमें हमें बढ़ोतरी देखने को मिली। A spike in food prices as well as, as well as मतलब साथ ही साथ, as well as cost push, cost push pressures from higher transport fuel and raw material prices were combining to obscure the inflation outlook. As well as cost, है ना, कीमतों में जो है, कीमतों में जो है, और पुश का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को और ज़्यादा धक्का देना, और ज़्यादा बढ़ाना, कि भाई कीमतों में जो बढ़ोतरी हुई उसने जो है प्रेशर इंक्रीज किया है ना, उसने जो है दबाव बढ़ाया। फ्रॉम हायर ट्रांसपोर्ट फ्यूल, देखो क्या देखने को मिला हमें कि ट्रांसपोर्ट फ्यूल है ना, कि ये जो एक तरीके से आपके जो भी प्रोडक्ट्स हैं उनको जो ट्रांसपोर्ट किया जाता है, तो जो ट्रांसपोर्ट फ्यूल की जो लागत है उसमें हमें बढ़ोतरी देखने को मिली। एंड रॉ मटेरियल प्राइसेस, इसके अलावा जो कच्चा माल है, रॉ मटेरियल का मतलब यहाँ पे जो कच्चा माल है उसकी जो कीमतें हैं उनमें भी हमें बढ़ोतरी देखने को मिली। तो इन सब में बढ़ोतरी के चलते, इन सब के कॉम्बिनेशन को अगर हम जोड़ लें, कंबाइनिंग, यानी कि ट्रांसपोर्ट फ्यूल में बढ़ोतरी होना, कच्चे माल की कीमतों में बढ़ोतरी होना, जो फूड प्राइसेस हैं, है ना, खाद्यान्न संबंधी जो चीज़ें हैं उनमें बढ़ोतरी होना, तो इन सब ने मिलके क्या किया, ऑब्स्क्यूर। ऑब्स्क्यूर का मतलब होता है अस्पष्ट कर देना, है ना, ऑब्स्क्यूर का मतलब होता है अस्पष्ट कर देना। Obscure the inflation outlook, inflation outlook का मतलब हो गया महंगाई का नज़ारा। तो इन सब के कॉम्बिनेशन को अगर हम देखें तो इन सब के कॉम्बिनेशन ने महंगाई के नज़ारे को अस्पष्ट कर दिया। कुल मिला के महंगाई की स्थिति हमारे सामने बिल्कुल स्पष्ट ना हो सकी, बिल्कुल क्लियर ना हो सकी। क्यों? क्योंकि काफ़ी कुछ अनिश्चितताएं हमें देखने को मिल रही थी ना, कच्चे कच्चे माल की कीमतें बढ़ रही है, ट्रांसपोर्ट फ्यूल में जो है, ट्रांसपोर्ट फ्यूल में जो है एक तरीके से आप कह सकते हो कि ट्रांसपोर्ट फ्यूल जो है ना उसकी लागत में जो है बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, विभिन्न भोजन से संबंधित जुड़ी हुई जो खाद्य पदार्थ है उनमें बढ़ोतरी की स्थिति देखने को मिल रही है। तो कुल मिला के वास्तविक इन्फ्लेशन की स्थिति क्या है यह हमारे सामने क्लियर न हो सकी इन सब के चलते, है ना। आगे देखते हैं वाविंग, है ना, वाविंग टू इंश्योर। वाविंग का वाव का मतलब क्या होता है, शपथ लेना, है ना, वाविंग टू इंश्योर, यह सुनिश्चित करने के लिए शपथ लेते हुए, इंश्योर मतलब होता है सुनिश्चित करना, that the policy stance remains, stance का मतलब होता है रुख, किसी भी चीज़ के प्रति आपका कैसा दृष्टिकोण है उसके लिए हम प्रयोग करते हैं शब्द स्टांस, है ना। That the policy stance remains accommodative. Accommodative का मतलब क्या होता है, अकोमोडेटिव का मतलब होता है कि भाई जैसी परिस्थिति है उस परिस्थिति के अनुसार अडेप्ट कर लेना, जैसी परिस्थिति है उस परिस्थिति के अनुकूल अपने आप को बना लेना। अगर ऐसा आपका रुख है, ऐसा आपका दृष्टिकोण है, तो उसका मतलब है आपका जो दृष्टिकोण है वो है अकोमोडेटिव। अकोमोडेटिव का मतलब होता है अडेप्ट हो जाना, परिस्थिति के अनुसार अपने आप को ढाल लेना।
तो वाविंग टू इंश्योर, यह शपथ लेते हुए, ये सुनिश्चित करने के लिए शपथ लेते हुए कि हमारी जो पॉलिसी का जो दृष्टिकोण है, हमारी जो पॉलिसी का रुख है वो बना रहे। कैसा बना रहे? अकोमोडेटिव बना रहे, for as long as needed to revive growth. Revive का मतलब होता है पुनर्जीवन, है ना, कि रिवाइव ग्रोथ, ग्रोथ का मतलब है वृद्धि, कि अर्थव्यवस्था को ग्रोथ में लाने के लिए, है ना, अर्थव्यवस्था में, अर्थव्यवस्था में वृद्धि लाने के लिए जितनी देर के लिए ज़रूरत हो सके उतनी देर के लिए हमारा जो दृष्टिकोण है अर्थव्यवस्था के प्रति वह अकोमोडेटिव होना चाहिए। अकोमोडेटिव का मतलब है हमें मार्केट को देख के जो है अपना कदम बढ़ाना चाहिए, हमें मार्केट को देखते हुए अपनी नीति को जो है निर्धारित करना चाहिए, है ना। तो यही editorial ने कहा है कि अकोमोडेटिव का मतलब होता है अडेप्टिव अप्रोच को अपनाना, है ना, अनुकूल हो जाना किसी भी चीज़ के। तो vowing to ensure that the policy stance remains accommodative for as long as needed, कि जब तक जरूरत हो तब तक हम अकोमोडेटिव स्टांस अपना के रखें, टू रिवाइव ग्रोथ, है ना। टू रिवाइव ग्रोथ का मतलब है कि वृद्धि में पुनर्जान डालने के लिए, है ना, कि अर्थव्यवस्था की वृद्धि को बढ़ाने के लिए। आगे देखते हैं, governor Shaktikanta Das emphasised, governor Shaktikanta Das, RBI के जो गवर्नर है शक्तिकांत दास, उन्होंने इस बात पर जोर दिया, एम्फेसाइज्ड का मतलब होता है जोर देना, that the RBI was ready. Shaktikanta Das ने क्या कहा कि आरबीआई तैयार थी, किस चीज के लिए तैयार थी? To act on rates, to act on rates once a durable reduction in inflation was sighted. Shaktikanta Das जो कि आरबीआई के गवर्नर हैं, उन्होंने इस बात पे जोर दिया कि आरबीआई जो है तैयार थी, किस चीज़ के लिए तैयार थी? To act on, act on का मतलब है एक्शन लेना, टू एक्ट ऑन रेट्स, कि ये जो भी विभिन्न ब्याज दरें होती हैं ना जिनको आरबीआई निर्धारित करता है, तो उन ब्याज दर पर एक्शन लेने के लिए आरबीआई तैयार था। वंस, एक बार, ए ड्यूरेबल रिडक्शन, ड्यूरेबल का मतलब है टिकाऊ, रिडक्शन का मतलब है कमी, इन्फ्लेशन का मतलब है महंगाई, साइटेड का मतलब है आपकी दृष्टि में आना, है ना, आपकी दृश्य में आना, आपको कोई चीज़ दिखाई देने लगे। तो editorial ये बात करना चाहता है कि आरबीआई के गवर्नर ने ये कहा कि जैसे ही हमें, हमें दिखाई देता है ना, साइटेड का मतलब है आपकी नज़र में आना, कोई चीज़ आपकी नज़र में आना, कि जैसे ही महंगाई, कि जैसे ही महंगाई में हमें जो है कमी देखने को मिलती है, है ना, ड्यूरेबल रिडक्शन, ड्यूरेबल रिडक्शन का मतलब है टिकाऊ कमी, कि जैसे ही महंगाई में कमी नज़र आती है, एक टिकाऊ कमी महंगाई में अगर हमें नज़र में आती है तो हम क्या करेंगे, जो भी ब्याज दरें हैं उन पर कुछ एक्शन लेंगे, है ना। ये कहा उन्होंने, आरबीआई के गवर्नर ने, उन्होंने ये कहा कि हमारा जो रवैया होगा, आरबीआई के गवर्नर ने कहा हमारा जो रवैया होगा वो होगा अकोमोडेटिव। अकोमोडेटिव का मतलब है कि अगर हमें दिखाई दिया कि इन्फ्लेशन, अगर हमें दिखाई दिया कि मुद्रा स्फीति में जो है एक टिकाऊ कमाई कमी हमें देखने को मिलती है, तो फिर हम क्या करेंगे, ब्याज दरों में जो है परिवर्तन करेंगे। आगे देखते हैं, फॉर नाउ, फिलहाल के लिए, हालांकि, हाउएवर का मतलब होता है हालांकि ना, द प्रोजेक्शंस, प्रोजेक्शन का मतलब क्या होता है? प्रोजेक्शन, प्रोजेक्ट करना, प्रोजेक्ट का मतलब होता है अनुमान करना, है ना, प्रोजेक्शन का मतलब अनुमान। However the projections remain less than encouraging. Encouraging का मतलब क्या होता है? एनकरेजिंग का मतलब होता है उत्साहवर्धक। However the projections remains less than encouraging. अगर वर्तमान संदर्भ में, है ना, फिलहाल के लिए अगर हम अर्थव्यवस्था के संबंध में, फिलहाल के लिए अगर हम महंगाई के संबंध में अनुमान लगाएं कि भाई महंगाई कितनी घटेगी कितनी बढ़ेगी, तो वो जो हमारे प्रोजेक्शंस है ना, वे कोई अच्छे प्रोजेक्शंस नहीं है, है ना। Projections remain less than encouraging, कि हमारे महंगाई को लेकर जो प्रोजेक्शंस हैं वे उत्साहवर्धक से कम हैं, है ना। Projections remains less than encouraging. आगे देखते हैं, the latest round of households expectations of price gains in an RBI survey. देखो आरबीआई ने क्या किया, एक सर्वे किया है ना, आरबीआई ने सर्वे किया। हाउस होल्ड, हाउस होल्ड का मतलब होता है ये जो घर होते हैं ना आपके विभिन्न घर हैं, उन घरों के लिए कहा गया है ना। हाउस होल्ड का मतलब है कि विभिन्न घरों के उपभोक्ताओं का सर्वे किया गया, विभिन्न घरों के उपभोक्ताओं का सर्वे किया गया है ना। तो विभिन्न घरों के उपभोक्ताओं का जब सर्वे किया गया तो उनकी उम्मीदें, एक्सपेक्टेशंस है ना, उनसे पूछा गया, विभिन्न घरों के उपभोक्ताओं से पूछा गया कि आपको क्या लगता है कि प्राइस गेन कितना होगा, है ना, कीमतों में कितना, कितनी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। आरबीआई ने विभिन्न घरों से जुड़े हुए उपभोक्ताओं से सर्वे में बात पूछी। क्या बात पूछी कि भाई आपको क्या लगता है, आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस है कि प्राइस में कितनी बढ़ोतरी होगी। तो उस सर्वे में ये बात पता चली, वो सर्वे ये दिखाता है दैट कंज्यूमर्स, कि भाई जो उपभोक्ता हैं, एक्सपेक्ट, वो ये उम्मीद करते हैं इन्फ्लेशन टू रिमेन एलिवेटेड, कि इन्फ्लेशन, कि भाई जो महंगाई है टू रिमेन एलिवेटेड, एलिवेटेड का मतलब है उन्नत, एलिवेटेड का मतलब है ऊपर बने रहना, उन्नत रहना, कि भाई काफ़ी सारे उपभोक्ताओं का ये मानना है कि अभी आगे आने वाले समय में भी जो कीमतें हैं वे ऊंची रहेंगी। In the near term, in the near term का मतलब है आगे आने वाली अवधि, टर्म का मतलब हो गया यहाँ पे अवधि, है ना। ए फाइंडिंग, ए फाइंडिंग का, फाइंडिंग का मतलब है कि भाई आपने कोई सर्वे किया है ना, उसमें आपको क्या पता चला, उसको बोलते हैं finding. A finding that the RBI assessment broadly backs, तो यह जो बात उपभोक्ताओं ने कही, उन उपभोक्ताओं के द्वारा कही गई बात को आरबीआई भी अपना समर्थन देता है। बैक का मतलब है सपोर्ट करना, समर्थन देना। ए फाइंडिंग कि यह बात जो पता चली है ना, क्या बात पता चली है कि भाई ज़्यादातर उपभोक्ताओं का मानना है कि आगे आने वाले समय में जो कीमतें हैं उन कीमतों में कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी, यानी कि कीमतें उच्च स्तर पर बनी रहेंगी। तो ये जो बात सर्वे में कही गई है, इस बात का आरबीआई भी समर्थन करता है। That the RBI assessment, assessment का मतलब होता है मूल्यांकन, कि आरबीआई ने जो अपना मूल्यांकन किया उस मूल्यांकन में आरबीआई ने इस सर्वे में कही गई बात को सपोर्ट किया है ना। बैक का मतलब है सपोर्ट करना, समर्थन करना। आगे देखते हैं, कि the prognosis on the economy, the prognosis, prognosis का मतलब होता है निदान। The prognosis on the economy is also worrisome, worrisome का मतलब है चिंताजनक। The prognosis on the economy is also worrisome, कि अगर हम ये जो अर्थव्यवस्था है ना, कि अर्थव्यवस्था का कि भाई रोग का क्या कारण है, प्रोग्नोसिस का एक वास्तविक जो अर्थ होता है ना वो होता है कि भाई रोग का निदान करना है ना, रोग के बारे में पता लगाना ठीक तरह से ना। तो अगर हम अर्थव्यवस्था को क्या रोग है, अर्थव्यवस्था को क्या बीमारी है, उसका हम निदान करने की कोशिश करें तो यहाँ भी स्थिति जो है ना वो काफ़ी चिंताजनक है। The prognosis on the economy is also worrisome. While, अब देखो फिर वाइल से सेंटेंस शुरू हो रहा है, तो जब भी वाइल से सेंटेंस शुरू होता है तो एक लंबा सेंटेंस होता है, उसमें क्या है दो बातों को जोड़कर बात की जाती है। वाइल द आरबीआई एक और जहाँ आरबीआई ये उम्मीद करता है, जबकि आरबीआई ये आशा करता है, ये उम्मीद करता है द रूरल इकोनॉमी, कि ग्रामीण जो अर्थव्यवस्था है, to turn in robust recovery, to turn in a robust recovery, to turn in a robust recovery. Robust का मतलब क्या होता है? मजबूत, दमदार, उसको बोलते हैं रोबस्ट। कि भाई आरबीआई ऐसी उम्मीद करता है, आरबीआई को ऐसी उम्मीद है, क्या उम्मीद है कि जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है उस ग्रामीण अर्थव्यवस्था में जबरदस्त रिकवरी देखने को मिलेगी हमें, ग्रामीण अर्थव्यवस्था में जबरदस्त रिकवरी देखने को मिलेगी। ऑन द बैक ऑफ है, बैक का मतलब मैंने बताया आपको सहारा, सपोर्ट है ना, on the back of a strong showing by agriculture. कि आरबीआई को क्यों लगता है ग्रामीण अर्थव्यवस्था में जबरदस्त जो है हमें जबरदस्त रिकवरी क्यों देखने को मिलेगी, है ना, किस आधार पे, है ना, किस किस दम पे जो है आरबीआई इस बात को कहता है स्ट्रॉन्ग शोइंग बाय एग्रीकल्चर, है ना, कि भाई ऐसा लगता है आरबीआई इससे उम्मीद करता है कि जो एग्रीकल्चर है, है ना, कि ग्रामीण क्षेत्र से जुड़ी हुई, यानी कि कुल मिला के हमारा जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है वो अच्छा रहेगा, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन अच्छा रहेगा तो ग्रामीण अर्थव्यवस्था में जो है हमें सुधार देखने को मिलेगा। जब ग्रामीण अर्थव्यवस्था में सुधार देखने को मिलेगा तो उसके माध्यम से हमें ओवरऑल अर्थव्यवस्था में भी सुधार देखने को मिल रहा है ना। तो आरबीआई जो है इस पर उम्मीद टिकाए हुए, किस पर? ग्रामीण अर्थव्यवस्था पर, है ना। तो एक और तो ये बात हो गई, साथ ही साथ ए डिटेरियोरेशन, डिटेरियोरेशन का मतलब होता है कमी आना इन कंज्यूमर सेंटिमेंट। अब एक और शब्द आया है हमारे सामने कंज्यूमर सेंटिमेंट। सेंटिमेंट का मतलब होता है भावनाएं, सेंटिमेंट का मतलब होता है भावनाएं, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है कंज्यूमर सेंटिमेंट, उपभोक्ता की भावना। कंज्यूमर सेंटिमेंट का मतलब होता है कि जो ग्राहक है, जो उपभोक्ता है, वो मार्केट के बारे में क्या सोचता है। क्या उपभोक्ता या फिर ग्राहक मार्केट के बारे में अच्छी राय रखता है, क्या वो मार्केट में निवेश करना चाहता है, क्या वो मार्केट से वस्तुएं खरीदना चाहता है। तो हम कहते हैं कि कंज्यूमर सेंटिमेंट मार्केट के प्रति अच्छी है अगर कंज्यूमर मार्केट में निवेश करना चाहता है। लेकिन कंज्यूमर को अगर लगता है कि यदि मैं मार्केट में अपना पैसा निवेश करता हूं तो मेरा पैसा डूब सकता है, इसका मतलब है कंज्यूमर सेंटिमेंट अच्छी नहीं है। तो ये होता है कंज्यूमर सेंटिमेंट का मतलब। कंज्यूमर सेंटिमेंट का मतलब है कि जो उपभोक्ता है उसका बाजार के प्रति रुख कैसा है, तो a deterioration in consumer sentiment, तो हमें क्या देखने को मिल रहा है कि जो उपभोक्ता है उसका बाजार के प्रति जो रवैया है उसमें लगातार हमें गिरावट देखने को मिल रही है। ए डिटेरियोरेशन, एक तरह की कमी हमें देखने को मिल रही है इन, है ना, a deterioration in consumer sentiment in the central bank's July survey. Central bank ने यानी कि आरबीआई ने जुलाई में जो सर्वे किया उस सर्वे में ये बात पता चली कि भाई कंज्यूमर जो है उसकी भावनाएं बाजार को लेकर ठीक नहीं है, कंज्यूमर की जो भावना है उनके प्रति गिरावट देखने को मिल रही है। तो ये जो सर्वे में ये जो बात निकल के सामने आई, अंडरमाइन, अंडरमाइन का मतलब होता है महत्व कम करना, द प्रॉस्पेक्ट्स का मतलब होता है संभावना, प्रॉस्पेक्ट्स का मतलब संभावनाएं, for a more broad based, broad based का मतलब होता है इन जनरल अगर हम बात करें, विस्तृत रूप से अगर हम बात करें। रिवाइवल, रिवाइवल का मतलब होता है पुनः उछाल आना, पुनः सुधार आना, पुनर्जीवन, है ना। A more broad based revival in domestic demand, domestic demand का मतलब हो गया घरेलू मांग। तो यही editorial कहना चाह रहा है कि भाई आरबीआई ने अपना जुलाई में सर्वे किया, तो उस सर्वे में जो संभावनाएं थी, क्या संभावनाएं थी कि क्या संभावनाएं थी, हमें एक संभावना लग रही थी जनरल, क्या संभावना लग रही थी कि भाई जो घरेलू मांग है उस घरेलू मांग में जो है पुनर्जीवन देखने को मिलेगा, घरेलू मांग में जो है हमें बढ़ोतरी देखने को मिलेगी मिलेगी। तो ऐसी जो संभावनाएं थी ना, उन वे संभावनाएं कम होती हुई नजर आई आरबीआई के जुलाई सर्वे में। क्यों ये संभावनाएं कम होती हुई नजर आई, क्यों आरबीआई को ऐसा लगा कि जो डोमेस्टिक डिमांड है उनमें बढ़ोतरी नहीं हो पाएगी? वो इसलिए लगा क्योंकि जो कंज्यूमर है, जो उपभोक्ता है, उसका जो रवैया है बाजार के प्रति उसमें हमें कमी देखने को मिली है ना। तो आराम आराम से धीरे धीरे पढ़ें। एडिशनली, अतिरिक्त रूप से, एक्सटर्नल डिमांड, तो ये तो हो गई घरेलू डिमांड है ना, कि भाई घरेलू डिमांड में कमी बनी रहेगी। क्यों कमी बनी रहेगी भाई? आरबीआई जो है ना प्रोस्पेक्ट, आरबीआई ऐसी संभावनाएं दर्शा रहा था, आरबीआई को लग रहा था कि घरेलू जो मांग है उसमें हमें रिवाइवल देखने को मिलेगा, घरेलू जो मांग है ना उसमें एक उछाल देखने को मिलेगा, उसमें एक पुनर्जीवन देखने को मिलेगा, घरेलू मांग में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। लेकिन ये जो संभावना थी ये संभावना कम हो गई है ना, अंडरमाइन का मतलब है कम हो गई। किसके चलते? आरबीआई के जुलाई के सर्वे के चलते। आरबीआई के जुलाई के सर्वे में आरबीआई ने पाया कि ज़्यादातर जो उपभोक्ता हैं वे उपभोक्ता बाजार के बारे में गलत राय रखते हैं, वे बाजार में अधिक उत्सुक नहीं है, है ना, उनकी भावनाएं बाजार को लेकर ठीक नहीं है। तो इस तरह से एक तरीके से डोमेस्टिक डिमांड में क्या रहेगी, कमी रहेगी। अतिरिक्त रूप से अगर हम बात करें तो एक्सटर्नल डिमांड, ये तो हो गई घरेलू डिमांड। एक्सटर्नल, एक्सटर्नल डिमांड का मतलब है कि भारत की जो वस्तुएं जो कि एक तरीके से आप कह सकते हो विदेश में भेजी जाती है ना, कि विदेश, अन्य देश, अन्य देश जो कि भारत की वस्तुओं को खरीदना चाहते हैं ना, उसको बोलेंगे हम एक्सटर्नल डिमांड फेसेस। तो एक्सटर्नल डिमांड जो है उसको सामना करना पड़ रहा है फेसेस हेडविंड। हेडविंड का क्या मतलब होता है? हेडविंड का मतलब होता है विपरीत झोंका, हवा का विपरीत झोंका, उसको बोलते हैं हेडविंड, है ना, कि जब परिस्थितियां आपके प्रतिकूल हो तो उसको बोलते हैं हम headwind. External demand faces headwinds from a world economy in recession. Recession का मतलब है मंदी। तो editorial बात करना चाहता है कि घरेलू जो मांग है वह तो घरेलू मांग है उसमें तो कोई इजाफा देखने को मिल ही नहीं रहा, लेकिन जो बाहरी मांग है उसमें भी हमें कमी देखने को मिल रही है, है ना। External demand faces head headwind, कि भाई जो बाहरी मांग है उसको भी प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करना पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि जो वर्ल्ड इकोनॉमी है, जो विश्व हमारी अर्थव्यवस्था है, उसमें मंदी देखने को मिल रही है। And as global trade shrink, और हमें क्या देखने को मिल रहा है कि जो वैश्विक व्यापार है, ग्लोबल ट्रेड का मतलब हुआ जो वैश्विक व्यापार है, श्रिंक, श्रिंक का मतलब है संकुचन, सिकुड़ना, कमी आना, कि वैश्विक व्यापार में हमें कमी दिखाई दे रही है। इसके अलावा पूरा की पूरी जो वैश्विक अर्थ अर्थव्यवस्था है उसमें हमें मंदी दिखाई देने देखने को मिल रही है। तो इन सब के चलते एक्सटर्नल डिमांड में भी हमें कमी देखने को मिल रही है, है ना। आगे देखते हैं, Forecasting a contraction in real GDP. Forecast का मतलब क्या होता है? भविष्यवाणी करना। कॉन्ट्रैक्शन का मतलब क्या होता है? कमी आना, संकुचन, सिकुड़न। Forecasting a contraction in real GDP in the current fiscal year the RBI. तो देखो आरबीआई ने भविष्यवाणी की है, क्या भविष्यवाणी की है आरबीआई ने कि जो जीडीपी है, क्या होती है जीडीपी? जीडीपी के माध्यम से हम देश के आर्थिक उत्पादन को मापते हैं। अगर जीडीपी में बढ़ोतरी होती है तो हम कहते हैं कि देश का आर्थिक उत्पादन बढ़ रहा है। तो देखो आरबीआई ने क्या कहा है, आरबीआई ने कहा है कि जो जीडीपी है वर्तमान वित्तीय वर्ष में जो जीडीपी है उसमें हमें कॉन्ट्रैक्शन, उसमें हमें कमी देखने को मिलेगी, ऐसी भविष्यवाणी आरबीआई ने कही कही है। The RBI rather optimistically posits that, लेकिन ये बात तो कही है आरबीआई ने, क्या कही है आरबीआई ने? ये बात कही है कि जीडीपी जो है उसमें हमें संकुचन देखने को मिलेगा, लेकिन साथ ही साथ आरबीआई है ना, रेदर, रेदर का हम प्रयोग करते हैं जब दो बातों में हम दिखाते हैं ना, एक तरीके से तुलनात्मक प्रदर्शन करना चाहते हैं, है ना, तुलनात्मक रूप से हम चीज़ों को बताना चाहते हैं, तब हम रेदर का प्रयोग करते हैं। रादर ऑप्टिमिस्टिकली, ऑप्टिमिस्टिकली का मतलब होता है आशावादी ढंग से, आशापूर्ण तरीके से। पॉजिट, पॉजिट का मतलब क्या होता है? पॉजिट का मतलब होता है मानना। आपने कोई तथ्य प्रस्तुत किए और उन तथ्यों के आधार पर आप किसी चीज़ को मानते हो, तब हम प्रयोग करते हैं पॉजिट शब्द का। आप तो आरबीआई क्या करती है, आशापूर्ण तरीके से इस बात को मानती है that an early containment, containment का मतलब होता है नियंत्रण। आरबीआई क्या मानती है और बड़े ही आशावादपूर्ण तरीके, देखो एक और तो आरबीआई ये बिलीव करती है, एक और तो आरबीआई ये घोषणा करती है, एक और तो आरबीआई ये भविष्यवाणी करती है कि जीडीपी जो है इस साल जीडीपी में काफ़ी कमी रहेगी। दूसरी ओर आरबीआई यह भी आशावादपूर्ण तरीके से यह भी मानती है कि अगर हम इस पेंडेमिक को, अगर हम इस कोरोना वायरस को, पेंडेमिक का मतलब है वैश्विक महामारी, कि अगर हम इस वैश्विक महामारी को जल्द से जल्द नियंत्रित कर लेते हैं तो उसके माध्यम से किस बात की संभावना बनती है, मे, मे का मतलब है संभावना बनती है, है ना, चांसेस हैं। मे इम्पार्ट, इम्पार्ट का मतलब होता है योगदान देना।
May impart an upside surprise to its outlook. May impart, अगर हम इस वैश्विक महामारी को, अगर हम कोरोना वायरस को समय रहते नियंत्रित कर लेते हैं, समय रहते कंट्रोल कर लेते हैं, तो इसके माध्यम से क्या होगा, may impart an upside surprise to its outlook. तो जो हमारी अर्थव्यवस्था का नज़ारा है, उस अर्थव्यवस्था के नज़ारे में हमें उछाल देखने को मिल सकता है, अपसाइड सरप्राइज, यानी कि अर्थव्यवस्था जो है ऊपर जा सकती है ना, जीडीपी में हमें उछाल देखने को मिल सकता है, जीडीपी में बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। इंपार्ट का मतलब मैंने आपको बताया सहयोग देना। अगर हम इस वैश्विक महामारी को कंट्रोल कर लेते हैं तो हमें सहयोग मिल सकता है, हमारी जो जीडीपी है उसमें हमें अपसाइड, हमारी जीडीपी में हमें क्या देखने को मिल सकता है, एक बढ़ोतरी हमें देखने को मिल सकती है ना, अपसाइड सरप्राइज है ना, एक आश्चर्यजनक बढ़ोतरी हमें देखने को मिल सकती है टू इट्स आउटलुक है ना। आउटलुक का मतलब हो गया नज़ारा है कि अर्थव्यवस्था के नज़ारे में जो है हमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण परिवर्तन देखने को मिल सकता है। कब? अगर हम इस कोरोना वायरस को नियंत्रित कर लेते हैं। तो ये दो बातें यहाँ पे लिखी हुई हैं ना, कि एक और तो कहा गया है कि जीडीपी जो है उसमें कमी रहेगी, एक, एक और तो आरबीआई ये कहता है, दूसरी ओर आरबीआई ये उम्मीद भी करता है कि अगर कोरोना वायरस समय रहते नियंत्रित हालत में आ जाता है तो हमारी अर्थव्यवस्था में जो है एक आश्चर्यजनक रूप से सुधार देखने को मिल सकता है। इंटरेस्टिंगली, आश्चर्यजनक रूप से, its analysis of the macro economic environment. अब देखो क्या बात की हमने, मैक्रो इकोनॉमिक एनवायरनमेंट है ना। तो देखो ये जो अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था को हम दो तरह से बात करते हैं, एक तो हो गया माइक्रो इकोनॉमिक, दूसरा मैक्रो इकोनॉमिक। मैक्रो इकोनॉमिक अर्थव्यवस्था में हम बात करते हैं अर्थव्यवस्था से जुड़े हुए उन पहलुओं की जो कि अर्थव्यवस्था को एक बड़े रूप में प्रभावित करते हैं, है ना। अर्थव्यवस्था को बड़े रूप में प्रभावित करना, आगे बात करेंगे तो समझ में आ जाएगा। बड़े रूप में प्रभावित करने का मतलब क्या होता है? बड़े रूप में प्रभावित करने का मतलब होता है कि जो देश है उस देश की ओवरऑल जो अर्थव्यवस्था है उसको व्यापक रूप से है ना एक बड़े स्तर पर प्रभावित करने वाले कारक है ना वो आते हैं मैक्रो इकोनॉमिक। जैसे आगे पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। इंटरेस्टिंगली इट्स एनालिसिस कि आरबीआई ने एनालिसिस किया है of the macro economic environment की अर्थव्यवस्था से जुड़े हुए जो बड़े पहलू हैं उन बड़े पहलुओं का। स्कर्ट्स द पोटेंशियल चैलेंजेस है ना। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, स्कर्ट है ना। तो अब आपके सामने ये दिक्कत आती होगी कई बार है ना, अभी जब मैंने देखा था ना स्कर्ट का डिक्शनरी में मीनिंग, तो स्कर्ट का मीनिंग क्या बताएगा डिक्शनरी, वो बताएगा घाघरा। फिर आप क्या कंफ्यूज हो जाते हो कि यार अर्थव्यवस्था की बात चल रही है और यहाँ पे घाघरे का क्या रोल है। तो कोई रोल नहीं है यहाँ पे घाघरे का। यहाँ पे स्कर्ट का मतलब है उपेक्षा करना, किसी चीज को इग्नोर करना, उसको बोलते हैं स्कर्ट, है ना। घाघरा भी होता है स्कर्ट का मतलब, लेकिन यहाँ पे स्कर्ट का मतलब है किसी चीज को इग्नोर करना, किसी चीज की उपेक्षा करना, है ना। Skirts the potential challenges, potential challenges का मतलब है संभावित चुनौतियां, पोटेंशियल चैलेंजेस का मतलब है संभावित चुनौतियां, है ना। दैट हाइटन, हाइटन का मतलब क्या है, मतलब और ऊंचा हो जाना, हाइटन का मतलब है और ऊंचा हो जाना। हाइटन टेंशन, तनाव का और ज़्यादा बढ़ जाना, तनाव का और ज़्यादा बढ़ जाना विथ चाइना। तो देखो एडिटोरियल क्या बात करता है, इट्स, देखो आरबीआई ने एनालिसिस किया है, आरबीआई ने विश्लेषण किया किसका, अर्थव्यवस्था का एक बड़े स्तर पर जब विश्लेषण किया है ना, मैक्रो इकोनॉमिक तथ्यों को देखा, तो आरबीआई ने उपेक्षा की। किन चीजों की उपेक्षा की? Skirts the potential challenges. RBI ने संभावित जो चुनौतियाँ हमारे सामने हैं, जैसे कि क्या संभावित चुनौतियाँ हैं कि चाइना के साथ हमारी टेंशन, चाइना के साथ भारत के जो संबंध हैं वे काफ़ी तनावपूर्ण हो गए हैं, तो इसके माध्यम से भी हमारी जो ओवरऑल अर्थव्यवस्था है उस पर असर पड़ेगा। लेकिन इस कारक को आरबीआई ने जो है उपेक्षित किया, इस कारक को आरबीआई ने ध्यान में नहीं रखा। तो ये होता है मैक्रो इकोनॉमिक कि भाई देखो हम जो है व्यापार करते हैं, चाइना जो है हमारा क्या है, एक बहुत बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है, तो चाइना के साथ जो हमारा व्यापार होता है उस व्यापार से हमारी अर्थव्यवस्था मैक्रो इकोनॉमिक लेवल पर प्रभावित होती है, एक बड़े स्तर पर प्रभावित होती है, तो उसको हम बोलते हैं एक तरीके से मैक्रो इकोनॉमिक, है ना। तो यही, तो इसकी क्या है, आरबीआई ने उपेक्षा की है ना, इस कारक की, इन चुनौतियों की, ये जो संभावित चुनौतियाँ हैं ना हमारे सामने कि भाई चाइना के साथ हमारे संबंध जो हैं वे तनावपूर्ण हो गए हैं, तो ऐसे तनावपूर्ण संबंधों के चलते हमारी जो एक अर्थव्यवस्था है उस पर ओवरऑल क्या प्रभाव पड़ेगा, तो इन प्रभावों को स्कर्ट है ना, इन प्रभावों को इग्नोर करने की कोशिश की है आरबीआई ने, इन प्रभावों पर ध्यान नहीं दिया है। One of India's largest trading partner, China के लिए कहा गया ये बात। देखो कोमा लगा के जब कोई बात की जाती है ना, तो कोमा से पहले जो बात कही गई है उसके बारे में बात की जाती है ना। तो चाइना के लिए कहा जा रहा है कि चाइना, चाइना क्या है, one of India's largest trading partner. China जो है भारत जिन देशों से व्यापार करता है उन व्यापार करने वाले देशों में एक बहुत बड़ा देश है चाइना, है ना। एंड इन रिसेंट ईयर्स, और अभी हाल ही के वर्षों में हमें क्या देखने को मिला है, a source of inbound, inbound का मतलब है अंदर आने वाली, इनबाउंड का मतलब है अंदर आने वाली, a source of inbound foreign capital, विदेशी पूंजी। चाइना के द्वारा जो व्यापार भारत का होता है उस व्यापार के माध्यम से बाहरी पूंजी भारत में आती है, उस बाहरी पूंजी का एक बहुत बड़ा स्रोत है China, a source of inbound foreign capital, यानी कि चाइना के माध्यम से एक बहुत बड़ी मात्रा में विदेशी पूंजी भारत में आती है। तो इस तथ्य की हमने जो इस तथ्य की जो उपेक्षा आरबीआई ने की है ना, तो ये कुड हो सकता है, कुड यहाँ पे आया फ्यूचर पॉसिबिलिटी के लिए, कुड हो सकता है। पॉज का मतलब है खड़े कर देना, जैसे बोलते हैं ना कि यार हमारे सामने ये समस्या खड़ी हो गई है, तो उस तरह से खड़े हो जाने के सेंस में हम प्रयोग करते हैं पॉज का। Could pose to the economy, तो हमारी अर्थव्यवस्था के सामने ये समस्या खड़ी हो सकती है। Could pose to the economy कि भाई ये जो हमारे एक जो बड़ी अर्थव्यवस्था से मैक्रो इकोनॉमिक एनवायरनमेंट है ना, यानी कि बड़ी अर्थव्यवस्था से संबंधित जो चुनौतियाँ हमारे सामने हैं वे खड़ी हो सकती हैं। ये editorial जो है यहाँ तक बात करता है। आगे देखते हैं। The central bank has therefore opted to focus its energy. RBI के लिए कहा गया central bank, central bank has therefore, इसलिए आरबीआई ने डिसाइड किया, ऑप्ट का मतलब क्या होता है? चुनना। ऑप्टेड टू फोकस, आरबीआई ने ये डिसाइड किया है कि आरबीआई जो है फोकस करेगा, उसकी जो भी एनर्जी है, उसकी जो भी आरबीआई ने अपनी एनर्जी को, आरबीआई ने अपनी ताकत को केंद्रित करने का डिसाइड किया है। कहाँ पर केंद्रित करने का डिसाइड किया? On trying to untangle. Untangle का मतलब होता है सुलझाना, जैसे कोई गांठ लगी हुई ना, उस गांठ को खोलना, उस गांठ को सुलझाना। अनटेंगल का मतलब है सुलझाना। किंक, किंक का मतलब है गांठ, है ना भाई, जब कोई चीज़ें उलझ जाती है ना, बल पड़ गए, जैसे रस्सी है उसमें बल पड़ गए, तो उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे किंक। तो आरबीआई ने अपनी एनर्जी को कहाँ लगाने का डिसाइड किया है कि जो भी गांठ है उन गांठ को खोला जाए। कौन सी गांठ? कौन सी गांठ? हिंडरिंग। हिंडरिंग का मतलब है बाधा डालना, हिंडरिंग का मतलब है बाधा, बाधा डालना। The flow of credit, flow of credit पैसे का बहाव, फ्लो ऑफ क्रेडिट का मतलब है पैसे का बहाव। अमिड का मतलब है के बीच। More than adequate liquidity, adequate का मतलब हो गया पर्याप्त, और लिक्विडिटी क्या मतलब होता है लिक्विडिटी का? लिक्विडिटी का मतलब होता है तरलता, है ना, लिक्विडिटी का मतलब होता है तरलता। देखो तरलता का क्या मतलब है, ये जब हम लिक्विडिटी की बात करते हैं ना, लिक्विडिटी का मतलब क्या होता है, जैसे आपकी करेंसी है, आपके हाथ में नोट है वो भी पैसा है, आपके पास गोल्ड है वो भी पैसा है, आपका मकान है तो मकान क्या है, मकान भी तो पैसा ही है ना आपका, कि आपका जो होम है वो भी तो आपका पैसा ही है, होम को बेचो पैसा मिल जाएगा, लेकिन लिक्विड फॉर्म में नहीं है वो पैसा, होम जो है वो सॉलिड फॉर्म में है पैसा। इसी तरह से चेक होता है आपका, वो भी एक तरीके का पैसा है, लेकिन सबसे ज़्यादा लिक्विड फॉर्म में पैसा कौन सा है, करेंसी, यानी कि पैसे की वह अवस्था जिसका मौद्रिक मूल्य तुरंत प्राप्त हो जाए उसको हम बोलते हैं, है ना, जिसका, जिसका जो मौद्रिक मूल्य है ना उसका फायदा आप जल्द से जल्द ले सको, तो आप बोलोगे कि पैसा जो है लिक्विड हालत में है। तो देखो एडिटोरियल ये बात कहना चाह रहा है कि आरबीआई ने ये डिसाइड किया है कि वह अपनी एनर्जी को उन गठान को खोलने में लगाएगा। कौन सी गठान को? कि ये जो पैसे का फ्लो है ना, वो पैसे के फ्लो को होने में जो रुकावटें आ रही हैं उन रुकावटों को दूर करने में आरबीआई अपनी ताकत लगाएगा। देखो क्या रुकावटें आ रही हैं कि देखो वेरी लेंडर, वेरी का मतलब होता है सावधान, सजग, लेंडर्स कि भाई जो उधार देते हैं ना, यानी कि विभिन्न बैंक्स जो हैं वे जो उधार देते हैं वे डरे हुए हैं। एंड सीवियरली, सीवियरली का मतलब है गंभीर रूप से, स्ट्रेस्ड का मतलब है तनावपूर्ण हालत में होना, बोरोवर्स का मतलब है उधार लेने वाला, यानी कि वे लोग जो पैसा उधार लेते हैं, वे लोग जो कि पैसा उधार देते हैं, पैसे का जो बहाव होता है, इन सब के बीच में हमें क्या देखने को मिल रहा है, रुकावटें देखने को मिल रही है ना। लोग बाग डरे हुए हैं, जो उधार लेने वाला है वो भी डरा हुआ है, जो उधार देने वाला है वो भी डरा हुआ है। इनके बीच में जो नेटवर्क काम करता है, उधार देने वाले के बीच में और उधार लेने वाले के बीच में जो नेटवर्क होता है, जिस नेटवर्क के माध्यम से पैसा बहता है, यानी कि एक तरीके से जो लोन दिए जाते हैं और लिए जाते हैं, तो इनके बीच में जो भी रुकावटें आ रही हैं उन रुकावटों को खोलने का, उन रुकावटों को अनटेंगल करने पर आरबीआई अपनी एनर्जी को फोकस करेगा, ये आरबीआई ने डिसाइड किया है। आगे देखते हैं।
The restruct, the restructuring, restructure का मतलब क्या होता है? पुनर्निर्मित करना, है ना, कि जैसे हम बोलें कि यार आप अपने आप को पुनः रीस्ट्रक्चर करो, यानी कि आप अपने आप को पुनर्निर्मित करो, है ना। रीस्ट्रक्चर, रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन का मतलब होता है संकल्प लेना, है ना, दृढ़ निश्चय करना। रेजोल्यूशन एंड एनहांस्ड, एनहांस्ड का मतलब है और बढ़ा देना, है ना, और उन्नत, एनहांस्ड का मतलब है और उन्नत, और बढ़ा हुआ। Enhanced gold loan proposals, gold, gold loan के प्रपोजल्स, मूटेड, मूटेड का मतलब क्या है? एक तरीके से प्रपोजल को रखना, है ना, प्रस्तावित करना। मूटेड का मतलब है प्रस्तावित करना, कि जो प्रस्ताव है उनको रखना। By the RBI, acknowledge, acknowledge का मतलब है स्वीकारना, मानना। तो देखो आरबीआई ने अभी हाल ही में क्या किया है, कई तरह के निश्चय, है ना, कई तरह के रेजोल्यूशन किए हैं। आरबीआई ने अपने आप को रीस्ट्रक्चर किया है। इसके अलावा ज़्यादा मात्रा में गोल्ड लोन के प्रस्ताव को आरबीआई ने रखा है। तो इन सब चीज़ों के माध्यम से हमें ये देखने को मिलता है कि आरबीआई इस चीज़ को स्वीकारता है। किस चीज़ को स्वीकारता है? द शेयर, शेयर का मतलब होता है बिल्कुल, एकदम वास्तविक, ए शेयर स्केल का मतलब है पैमाना, of the pandemics devastation. Pandemic का मतलब हो गया वैश्विक महामारी, डेवेस्टेशन का मतलब हो गया विध्वंस, तबाही, विनाश, on the finances of firms and household. कि आरबीआई इस चीज़ को स्वीकारता है कि स्पष्ट रूप से कि किस पैमाने पर ये जो कोरोना वायरस है इसने कहर ढाया है, किस पैमाने पर ये जो कोरोना वायरस है इसने जो है बर्बाद कर दिया है। फाइनेंसेस का मतलब है एक तरीके से वित्त, है ना, फाइनेंसेस ऑफ फर्म्स, फर्म्स का मतलब है विभिन्न कंपनियां और हाउस होल्ड, कि विभिन्न जो घर हैं, इसके अलावा विभिन्न जो कंपनीज हैं, उनकी जो आर्थिक हालत है वह कोरोना वायरस ने किस कदर तबाह कर दी है, इस बात को आरबीआई स्वीकारता है और आरबीआई इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एक नया निश्चय लेता है, अपने आप को रीस्ट्रक्चर करता है और गोल्ड लोन को प्रस्तावित करता है ना। तो इस तरह से ये लाइन लिखी हुई है। आगे देखते हैं, the onus now is on, है ना, ये ओनस द हिंदू वोकेबलरी के वीडियो में हमने ओनस को पढ़ा था, है ना। ओनस का मतलब होता है जिम्मेदारी, है ना, और ओनस के साथ में हम ऑन प्रीपोजिशन का प्रयोग करते हैं। ओनस का मतलब है कि जिम्मेदारी। The onus now is on governor Das. अब जिम्मेदारी आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास के ऊपर है कि वे ये सुनिश्चित करें, to ensure that the stability, stability का मतलब होता है स्थायित्व, that the stability of the financial sector, कि हमारा जो वित्तीय क्षेत्र है उसकी जो स्टेबिलिटी है, उसका जो स्थायित्व है, इज सेफ गार्डेड। सेफ गार्ड का मतलब होता है किसी को सेफ गार्ड करने का मतलब होता है किसी को सुरक्षित करना। अब यह जिम्मेदारी गवर्नर शक्तिकांत दास की है कि वे क्या करें, वे हमारे वित्तीय क्षेत्र में स्थायित्व को सुरक्षित करने की कोशिश करें। Even as, even as, at, even as का मतलब होता है एट द सेम टाइम, कि एक और तो ये काम करो आप, साथ ही साथ दूसरा काम ये करो।
तो एक और तो आप क्या करो, जो आर्थिक क्षेत्र है उस आर्थिक क्षेत्र में स्थायित्वता को लाने की कोशिश करो। दूसरी ओर लोन टर्म्स है ना, कि भाई जो लोन आपने लिया है उसको कितनी अवधि में चुकाना है, उसको बोला जाता है loan terms are reset. Reset का मतलब है पुनः सेट करना। To protect otherwise viable businesses. Viable का मतलब है जीने में सक्षम, बिजनेस का मतलब आपको पता ही है, बिजनेस व्यापार, वायबल बिजनेस। तो editorial दूसरी, दूसरी बात करता है। एक बात तो हुई कि भाई अब गवर्नर के ऊपर यह दायित्व है कि क्या करें गवर्नर, कि वित्तीय क्षेत्र में स्थायित्वता को बढ़ाने की कोशिश करें। दूसरी ओर जो विभिन्न बिजनेस हैं, है ना, जो विभिन्न बिजनेस हैं जिन्होंने कि लोन ले रखा है, उन लोन टर्म को दोबारा से रीसेट किया जाए ताकि विभिन्न जो बिजनेस जो कि जी सकते हैं उनकी रक्षा हो सके, प्रोटेक्ट। देखो अगर लोन टर्म्स को यानी कि लोन को चुकाने की जो अवधि है उसे दोबारा से सेट नहीं किया गया तो काफ़ी सारे ऐसे बिजनेसेस हैं जो जी नहीं पाएंगे। लेकिन अगर लोन को चुकाने की अवधि में फेरबदल कर दिया गया तो काफ़ी सारे ऐसे बिजनेस हैं जो कि जी सकते हैं, काफ़ी सारे ऐसे व्यापार हैं जो अपने आप को बरकरार रख सकते हैं। ये editorial बात करना चाहता है। Any harm to financial stability risk, अगर हमने ये जो वित्तीय स्थिरता है उसको किसी भी तरह का नुकसान पहुंचाया, any harm to financial stability, कि वित्तीय स्थिरता को अगर हमने किसी भी तरह का नुकसान पहुंचाया तो जोखिम बढ़ सकता है। किस चीज़ का जोखिम बढ़ सकता है? अंडरमाइनिंग द इकोनॉमी, कि हमारी पूरी की पूरी जो अर्थव्यवस्था है उसका महत्व कम हो सकता है। अंडरमाइनिंग का मतलब, अंडरमाइन का मतलब है महत्व को कम करना, अंडरमाइन का मतलब दुर्बल करना। हमारी पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था एज ए होल, अगर हम समूची अर्थव्यवस्था की बात करें तो हमारी समूची अर्थव्यवस्था दुर्बल हो सकती है, समूची अर्थव्यवस्था जो है संकट में आ सकती है, समूची अर्थव्यवस्था जोखिम की स्थिति में आ सकती है अगर हमने फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को, अगर हमने वित्तीय स्थिरता को किसी भी तरह का नुकसान पहुंचाया। तो ये था हमारा आज का editorial है ना, जो कि अर्थव्यवस्था पे आधारित था। इसके अलावा आरबीआई को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करनी चाहिए, क्या वर्तमान स्थितियां हैं ना, इन सब की चर्चा हमने इस editorial में की।